तो आप बताइएगा रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाए तो, है ना?
स्टार्ट हो गया।
हो गई सर, स्टार्ट हो
हाँ स्टार्ट हो हाँ। तो देखिए पहले हम ट्रांजैक्शन लेवल पे डिफरेंस देखेंगे कि क्या है। तो जैसे EWM जो है ना, WM का एक्सटेंडेड वर्जन है, और उसके जो डिप्लॉयमेंट फंक्शन है ना, जैसे डिसेंट्रलाइज है या आ, एकदम ही अलग सर्वर पे है, डिसेंट्रलाइज है, एकदम अलग कम्युनिकेशन है, अलग सिस्टम है उसका, ठीक है। ईआरपी अलग है, EWM एकदम अलग है, स्टैंड अलोन है, ठीक है, एक डिप्लॉयमेंट मॉडल है। दूसरा क्या होता है, नहीं एक ही सर्वर में है। अब एक ही सर्वर में भी दो है, एक एम्बेडेड है साथ के साथ है, और एक रहता है कि दोनों अलग अलग इंडिपेंडेंटली चलते हैं। तो तीन सिनारियो रहते हैं, है ना। उसके हिसाब से ही एसएपी ने जो एससीएम के साथ सर्वर दिया था ना, तो उसने क्या किया, सप्लाई चेन को ना और वेयर हाउस को जोड़ दिया। तो एससी मतलब सप्लाई चेन, डब्ल्यूएम मतलब वेयर हाउसिंग। तो उसने जितने भी टी कोड बनाए ना, उसमें एससीडब्ल्यूएम ऐड कर दिया। तो आप देखेंगे जब भी ट्रांजैक्शन चलाते हैं ना, तो ट्रांजैक्शन लेवल पे आपको डिफरेंस मिलेगा, SCWM लगा होता है, स्लैश SCWM। तो ये आप समझिएगा कि ये सप्लाई चेन के साथ स्टार्ट किया था एसएपी ने, इसलिए एससी दिया है WM। दूसरा जो ट्रांजैक्शन लेवल पे डिफरेंस है, वेयर हाउस की कुछ टी कोड उसने हटाए नहीं। जैसे बिन क्रिएशन आप देख रहे हैं यहाँ पे, मेरा स्क्रीन पे आपको ये दिख रहा होगा LS01। मैंने इस आईडी में कुछ टी कोड ऐड किए हैं ताकि आप चला चला के अगर देखना चाहें ना, अभी क्लास से पहले मैं वही कर रहा था, तो जैसे जैसे ट्रांजैक्शन आती जाएंगी मैं ऐड करता जाऊंगा। तो एसएपी ने कुछ ट्रांजैक्शन नहीं चेंज किए हैं, लेकिन कुछ ट्रांजैक्शन चेंज की हैं जहां उसको लगा कि नहीं ग्लोबल ये एक अच्छा बेस्ट वे रहेगा, तो उस लेवल पे उसने चेंजेस की हैं, ठीक है। तो ट्रांजैक्शन स्टार्ट होंगी SCWM से, ये एक है। दूसरा, जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, हमारा LS01 transaction था WM में बिन बनाने का, ठीक है, LS01। अब देखिए इस पे ये वन के बाद उसने एक नया ऐड किया, क्योंकि इसमें दो बार एंटर मारना पड़ता था, तो एसएपी ने एन डाला, एक नया ट्रांजैक्शन बनाया, स्लैश LS01N, ठीक है, उसमें ही ऐड कर दिया ताकि एक ही स्क्रीन में देखिए इतनी सारी चीजें आ जाती हैं। डालते ही आप सारे एक स्क्रीन में कर पाए, इसलिए उसने न्यू ट्रांजैक्शन डेवलप की, बहुत सारी ट्रांजैक्शनों में एन लगा दिया, एन मतलब न्यू। अब इसमें जब उसने लेके आया EWM, तो उसने क्या किया, वेयर हाउस सिस्टम को सप्लाई चेन सिस्टम से ऐड कर दिया और SCWM slash LS01 जो डब्ल्यू एम का एल एस जीरो वन था उसके साथ में एस सी डब्ल्यू एम और एल एस जीरो वन और ऐड कर दिए। तो आप एंटर करेंगे तो बिन बनाने की ट्रांजेक्शन खुल जाएगी। तो अभी आपको दो दिखेंगी, देखिए इधर क्या है, ईसीसी का डब्ल्यू एम का बिन है, इधर क्या है, एस सी एम डब्ल्यू एम का बिन है। अब देखिए क्योंकि ये मास्टर डेटा का सबसे लोएस्ट पार्ट है और सारा इन्वेंट्री यहीं पे रहता है, तो बहुत सारी फंक्शनैलिटी आपको यहाँ से EWM की समझ आ जाएँगी कि एसएपी का क्या प्लानिंग था कि कैसे इसको करना है। ठीक है, मैंने ये वैसे टी कोड सारे इधर लगा भी दिए हैं, अगर आपको लिखना हो, एक टी कोड की लिस्ट बनानी हो तो डेली हम चार पांच ट्रांजेक्शन की बात करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे, है ना, और फिर दूसरे प्रोसेसेस की बात करेंगे ताकि we can utilize lot of thing in a one class. ठीक है, अब देखिए तो डब्ल्यूएम में जो दिया था उसने स्टोरेज बिन के साथ ये जो पांच आप देख रहे हैं ना, ये पांच फील्ड स्टैटिक्स तक इतना ही ऑप्शन आता था डब्ल्यूएम के अंदर। EWM में activity area, warehouse task, PSA, ये आपको जो वेरिफिकेशन दिख रहा है ये डब्ल्यूएम में था, 6.0 में तो था, उससे पहले आई थिंक नहीं था ये वेरिफिकेशन वाला। ये जो पी देख रहे हैं आप, PBV verification, pick by voice verification इसको बोलते हैं, PBV। तो क्योंकि अभी आगे कई जगह वेयर हाउसों में अभी वॉइस बेस यूज कर रहे हैं, पिक लिस्ट का थोड़ा कल्चर पुराना हो गया है, लोग paper, the people are mature now, वो पेपर नहीं यूज करना चाहते हैं और ग्रीन प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि पेपर बिल्कुल यूज नहीं करना है। तो कई जगह वॉइस पिकिंग का कॉन्सेप्ट पॉपुलर है, आप देखेंगे आपको यूट्यूब पे बहुत सारा वीडियो मिलेगा। इसमें होता क्या है कि जैसे ही ऑर्डर रिसीव आता है, सिस्टम नोटिफिकेशन रेड करता है और ईयर प्लग एक लगा होता है आरएफ डिवाइस के साथ में, और उसको पता चलता है कि ऑर्डर रिसीव हो गया है, पिकिंग करनी है नहीं करनी है, पिकिंग हो गई, टीओ कंफर्म है। तो ये पिक बाय वॉइस वेरिफिकेशन के लिए कि किस कौन पिकिंग कर रहा है नहीं कर, इसको वेरियस पर्पस के लिए आप यूज कर सकते हैं। ये वेरिफिकेशन था आरएफ डिवाइस से। आप सपोज कीजिए एक बिन है और बिन है ओम जीरो वन के नाम से, मैं एग्जांपल लेता हूँ। अब बंदे को पता है ओम जीरो वन बिन है, आरएफ डिवाइस पे भी ओम जीरो वन दिख रहा है, वो बिन पे गया ही नहीं, कहीं से भी मटेरियल उठा लिया और ओम जीरो वन डाल दिया। तो उससे क्या हुआ कि अब बिन तो ओम जीरो वन थी, बट उसने कहीं और से उठा के उसको बिन पता थी इसलिए दे दिया था। तो इन दोनों वेरिफिकेशनों को यूज करने के लिए अभी जैसे एक वॉइस वेरिफिकेशन है ना, इसको कई तरीके से यूज किया जा सकता है। इस वेरिफिकेशन में उसने ना कुछ ऐसे कोड डाल दिए ताकि यूजर को पता ही नहीं चले बिन का नाम क्या है स्कैनिंग करते समय। फिर वो ओम जीरो वन बिन तो है पर वो डालेगा ना तो स्कैनिंग नहीं होगी, वो कुछ डॉलर डाल दिया, आर डाल दिया, प्रीफिक्स कुछ ऐड कर दिए चार पांच कैरेक्टर के, ताकि यूजर चाह के भी उसको बिन पे जाना पड़ेगा, उसको स्कैनिंग ही करनी पड़ेगी, मैनुअल वो एंट्री ना कर पाए। ठीक है, सिमिलरली अब ये देखिए आपको जो तीन नए फील्ड दिए हैं, एक्टिविटी एरियाज, ये दिया है एसएपी ने, मैं जो ऑर्ग स्ट्रक्चर में आप देख रहे थे कि अगर बिन को ग्रुप करना है ना एक्टिविटी के हिसाब से, एक्टिविटी जब भी मैं बोलूँ आपके दिमाग में जाना चाहिए वेयर हाउस में क्या क्या एक्टिविटी होती है। फिजिकल इन्वेंट्री होती है, पुट अवे होता है, पिकिंग होती है, पैकिंग होती है, आ, ये चार पांच चीजें होती हैं। तो जब भी एक्टिविटी का मन आए तो ये समझिए। तो एक्टिविटी एरिया दिया कि कुछ ग्रुप ऑफ बिन में कोई एक्टिविटी चल रही हो ना, उसको देखना है और इंटीग्रेट करके करना, उसके लिए उसने एक्टिविटी एरिया दे दिया। Ware house task, transfer order जो था उधर वही वेयर हाउस टास्क है ईडब्ल्यूएम के अंदर। और वेयर हाउस टास्क होता क्या है, it's a EWM document. जब भी आपसे कोई इंटरव्यू में कोई पूछता है what is warehouse task, तो उसका सिंपल सा एक डेफिनेशन उसको बताइए, it is a EWM document which is used in supply chain EWM for goods movement execution in the warehouse. ठीक है, ये सिंपल हो गया कि ये डॉक्यूमेंट किसका है, ईडब्ल्यूएम का है। यूज किस लिए होता है, मूव करने के लिए गुड्स को, कहाँ पे, इनसाइड the EWM warehouse. ठीक है, तो वेयर हाउस टास्क की एक सिंपल सी अब उसमें हो क्या क्या सकता है टास्क में, वेयर हाउस की जितनी एक्टिविटी है ना, पुट अवे की उसका भी वेयर हाउस टास्क बनेगा, पिकिंग उसका भी वेयर हाउस टास्क बनेगा, तो कुछ और क्वालिटी क्लियरेंस उसका भी टास्क बनेगा। तो जैसे उधर ट्रांसफर ऑर्डर, हर चीज के ट्रांसफर ऑर्डर बनते थे, इधर हर चीज का क्या बनेगा, वेयर हाउस टास्क बनेगा। ठीक है, पीएसए प्रोडक्शन सप्लाई एरिया को बोलते हैं। पहले ईडब्ल्यूएम में हम लोग मैपिंग कर देते थे, वर्क सेंटर, जैसे मशीन है कहीं प्रोडक्शन हो रहा है तो उस मशीन को हम लोग वर्क सेंटर भी मान लेते थे, बिन भी मान लेते थे, ताकि मैपिंग हो सके कि कौन सा वर्क सेंटर कौन सा बिन है। वहां अलग से कोई कंसेप्ट नहीं था ईसीसी में। लेकिन ईडब्ल्यूएम में अगर आपको अलग से मैपिंग करनी हो, प्रोडक्शन सप्लाई एरिया इस इधर इधर से ट्रैक कर सकते हैं कर सकते हैं। तो आपको बिन बनाना हो तो ये ट्रांजैक्शन खुल गई। अब आपने जैसे इसके जैसे मैं बता रहा था डब्ल्यूएम में आपको सेक्शन मैंडेटरी था, यहाँ सेक्शन मैंडेटरी नहीं है। आज जैसे मैंने एक बिन ओम जीरो वन एक वेयर हाउस बनाया है, ठीक है, उसमें अब मुझे जैसे बिन डालनी है, O M one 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 करके मैंने एक बिन डाल दी। एंटर मारने पे अब देखिए आपको मैंडेटरी फील्ड में ना खाली आपको स्टोरेज टाइप मिल रहा है और इतनी सारी फील्ड मिल रही है। पहले इधर आप देखेंगे ईसीसी में तो आपको बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ, देखता हूँ इसमें अगर बना है कुछ तो वेयर हाउस में जीरो जीरो वन ले लेता हूँ, रुकिए, ये तो होगा ही स्टैंडर्ड वेयर हाउस है। ठीक है, अब तो इधर देखिए, इधर लिमिटेड चीजें थी, खाली वेरिफिकेशन एक फील्ड दिया था, सेक्शन जरूरी था, मैंडेटरी था, यहाँ आपको डालना ही पड़ेगा, नहीं डालेंगे बिन बनेगी नहीं। मैक्सिमम वेट, मैक्सिमम कैपेसिटी दिया था, ये कैपेसिटी यूटिलाइजेशन चेक करने के लिए। Put away block, removal block, ये इधर भी है, जैसे आप देखेंगे नीचे आएंगे, ठीक है, जैसे ही एंट्री करेंगे वो आएगा ऑप्शन। उसके अलावा एसएपी ने इसमें देखिए इतनी सारी फील्डें दी हैं।
जो अलग से दी है देखिए आइल्स, ये आपका लेवल किस लेवल में है, किस स्टैक में है, तो अभी मैं उसी हिसाब से लेता हूँ आइल और स्टैक के हिसाब से, ताकि थोड़ा सा आपको समझ आएगा। ये आइल स्टैक लेवल में कोई डाउट है क्या? ये क्या होते हैं पता है या मैं बताऊं? पूछेंगे तो मैं आंसर करूंगा उसका।
अ, पता है पता है तो मगर एक बार फिर भी हल्का बता दें।
हाँ ठीक है, ठीक है, चलिए मैं आपको समझाता हूँ। ठीक है, अब आते हैं हम एक्सेल में थोड़ा सा इस पे समझने के लिए। मेरा एक वेयर हाउस है, ठीक है, इधर आता हूँ, और उस वेयर हाउस में ना मेरे ये रैक्स हैं। पहला रो है ये रैक का, दूसरा है ये, इसी में लेता हूँ, ये एक एरिया है रैक का, ये दूसरा है, ये दूसरी है रैक, ये तीसरी है रैक्स, ठीक है। तो इधर वाली मेरी आइल्स मान लीजिए वन है, पहली लाइन पंक्ति, जैसे हम लोग स्कूल में प्रार्थना करते थे तो पहली पंक्ति हो गई सपोज की आइल्स, ठीक है, ए जीरो वन, ठीक है। दूसरी क्या हो गई, ए जीरो टू, दूसरी लाइन, तीसरी ए जीरो थ्री। तो ये जो लाइंस हो गई ना, ये सब क्या हो गई, आइल्स, ठीक है। अब सपोज कीजिए पिकिंग के लिए कोई बिन आपको मिली है, जैसे मैंने यही एग्जांपल लिया, यही बिन ले लेता हूं मैं। तो इस वन का मतलब क्या है कि पहली तो क्या है, रो है, तो पहले से पता चल जाता है कि अगर हाई रैक स्टोरेज है ए, तो मुझे किस बिन में जाना है, तो पहले में जाना है, सॉरी यहाँ टू देना था मुझे, है ना। अब वन में आप घुस गए तो अब उसमें क्या है, दूसरा क्या है, ये जो है हॉरिजॉन्टल जो जा रहा है ये है स्टैक, ठीक है, जीरो वन, क्योंकि किस, अगर मान लीजिए यहां जाना है तो चौथा स्टैक हो गया, ठीक है। अब तीसरा लेवल, तो लेवल क्या है, मान लीजिए बड़ी रैक है, है ना, अब जैसे इतनी बड़ी रैक है, तो आप पहले गए तो पहला ए जीरो वन ये रैक है, पहले रैक का ये पहला ही स्टैक है। अब लेवल मान लीजिए जीरो वन ये है और जीरो टू ऊपर वाला है, जीरो थ्री उसके ऊपर वाला है, ठीक है, dot zero one dot zero two और ऊपर वाला थ्री हो गया। तो पहले से पता चला कि किधर किस रो में जाना है, दूसरे से पता चला किस लाइन में जाना है, और तीसरे से पता चला किस लेवल में मटेरियल, ठीक है। अब इधर क्या हो गया, इधर आएंगे तो ये स्टैक क्या हो गई, दो हो गई, A zero one zero one sorry zero two zero one, ठीक है।
यहाँ से क्लियर समझ आया? तो पहला क्या हो गया, आइल हो गई, दूसरा स्टैक हो गया, तीसरा क्या हो गया, लेवल हो गया, कहाँ पड़ा।
यस।
तो एग्जैक्ट मुझे अगर इधर जाना है ना तो मैं पहले ही पता चलेगा, पहली रो का पहला वो है, है ना। इसमें कोई डाउट?
ठीक है, क्लियर।
हाँ, तो जब इधर आएंगे ना आप तो इधर, हाँ
सर इसमें एक डाउट है, ये राइट से लेफ्ट और लेफ्ट से राइट जो रहता है, राइट? जैसे अभी आपने लेफ्ट से राइट स्टार्ट किया, राइट?
हाँ हाँ
तो वो राइट से लेफ्ट कब होता है, उसका क्या सीन होता है?
हाँ करेक्ट, इधर
नहीं पता।
हाँ देखो वो बिन सॉर्टिंग करनी पड़ती है उसके लिए। अभी देखो क्या है, आर, जब करते हैं ना ये डिफाइन, ठीक है, तो ऑर्ग स्ट्रक्चर बनाते समय ये ध्यान रखना होता है कि मैं जब इस रो से जा रहा हूँ, अगर सपोज करो ये बंद है, मैं अभी बंद कर देता हूँ यहाँ से, हो सकता है ना ये बंद हो,
हम्म हम्म करेक्ट।
सॉरी मैं कैसे कर दूँ, चलो अभी बंद ही मान लो इसको, ठीक है, मैं ब- ऐसे कर देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ।
ठीक।
मर्ज मर्ज सेल मर्ज सेल करके वो कर दो।
हम्म
हाँ अभी मान लो ये बंद ही हो गया।
ठीक है, हो गया।
अब हाँ, अब इधर जाके इधर तो इधर ही आना है, तो अब मैं जब पिकिंग करने जा रहा हूँ तो मुझे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, यहाँ से पिक करूंगा यहाँ से, तो ये दोनों क्या हो सकते हैं, ये दो का है इसका, बट स्टैक एक ही है, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना, क्योंकि मैं जाते समय मैं उठा लूंगा।
डिलीट। करेक्ट। हम्म
लेकिन अगर इधर खाली है, पहले ही ले लेता हूँ कंट्रोल जेड कर, अगर अगर ये खाली हो गया तो अब आपको क्या हुआ, अभी मान लो यहाँ से पिकिंग नहीं हुई, ये जाते समय पिक कर सकता था बंदा, है ना, तो आप उसको कैसे सॉर्टिंग करा सकते थे, आइल, ठीक है, फिर स्टैक लेवल पे कराई सॉर्टिंग, है ना, आइल और स्टैक।
हम्म
अब वो इधर आ गया, अब उसको इधर वाला पिक नहीं किया माल, तो अभी उसको क्या है, पूरा ऐसे या तो ऐसे घूम के आएगा या तो फिर ऐसे वापस जाएगा, है ना। तो आपको सॉर्टिंग कराते समय ये ध्यान रखना पड़ता है कि बिन लेवल का सॉर्टिंग और मटेरियल लेवल का सॉर्टिंग प्रॉपर, ठीक है।
करेक्ट।
लोग क्या करते हैं, इतनी शॉर्टिंग लगवा लेते हैं, वो शॉर्टिंग चलती नहीं है, उनको टेक्निकली समझ नहीं आता कि क्या कर रहा है सिस्टम, है ना। तो जब भी क्या रहता है, होता क्या है आइडियल वे, मटेरियल हो गया, तो बिन हो गया, जीआर डेट हो गया, है ना, फीफो के लिए जीआर डेट हो गया, ये दो तीन सेटिंग नॉर्मल यूज करते हैं लोग, है ना, ठीक है, मटेरियल, बिन और जीआर डेट। जीआर डेट से पता चलता है कि क्वांट पुराना मटेरियल और फीफो सिस्टम हमेशा पहले वही बताएगा, तो पिकिंग में तो कोई फायदा पड़ने वाला नहीं है अगर स्ट्रिंजेंट फीफो है तो, है ना, तो जिधर बोलेगा उधर जाना पड़ेगा, क्योंकि ओल्ड मटेरियल बाहर जाना चाहिए।
हम्म
तो अगर किसी ने स्ट्रिंजेंट फीफो मांगा है, बोला है कि नहीं मुझे तो पूरे वेयर हाउस लेवल पे ढूंढवाना है और जो पुराना माल है वही बेचना है, तो उसको बोल दो भैया उसके तुम्हें कोई फायदा ही नहीं होगा उसमें, फिर तो पुराना माल बेचो जहां भी पड़ा है, क्योंकि फीफो तो वायलेट नहीं कर सकते ना। अब दूसरा, इस वाले सिचुएशन में बिन सॉर्टिंग प्रॉपर स्ट्रक्चर अगर चेंज करवाना हो तो एक बार चेंज करवाना चाहिए। हमारे हमारे पास ना बिन सॉर्टिंग का जो एक आएगा ना, जब टीओ बनता है, वर्क वेयर हाउस टास्क जब बनाते हैं ना, ये सब कैसे आता है, पिक लिस्ट बनाते समय ही ना बिन डिटरमाइन कराते हैं मटेरियल के हिसाब से, फीफो के हिसाब से। तो तुमने पिक लिस्ट में जो डिटरमाइन कराया वही इधर ऑर्ग स्ट्रक्चर के हिसाब से वैसा ही ये भी होना चाहिए, अदरवाइज वो मिसमैच हो जाता है। और आरएफ डिवाइस पे भी वही दिखना चाहिए। तो मैंने एक दो वेयर हाउस में देखा है, आरएफ डिवाइस पे कुछ आ रहा है, पिक लिस्ट पे कुछ आ रहा है, समझ रहे हो? और तुम्हारा ये टीओ की जो डिस्प्ले रिपोर्ट है उसमें कुछ आ रहा है। अब वो क्या होता है, यूजर कंफ्यूज होता है, किसी को पता नहीं होता, इसलिए कोई बोलता नहीं है। आइडली ये तीनों एक होने चाहिए। तो टास्क बनाते समय ना जो रूल है, इसमें ईडब्ल्यू में एक बेनिफिट है, यहाँ पे वेयर हाउस टास्क से पहले वेयर वर्क ऑर्डर बनता है, डब्ल्यू टी से पहले डब्ल्यू ओ बनता है वर्क ऑर्डर। और वर्क ऑर्डर जो होता है वो combine of multiple warehouse task होता है। एसएपी ने शायद ईडब्ल्यूएम में इसीलिए दिया हो कि ये वर्क ऑर्डर एक ही वर्क ऑर्डर है, पर यहाँ एक टास्क ये है डब्ल्यू टी वन, सॉरी एक वन टास्क है, टू टास्क है, थ्री टास्क है, पर एक ही जैसे टास्क है। और टास्क डिटरमाइन होते हैं तुम्हारे प्रोसेस टाइप से आएंगे। प्रोसेस टाइप है ना, प्रोसेस टाइप जो मूवमेंट टाइप थी ना वेयर हाउस में, कहाँ से क्या उठाना है, कहाँ से क्या ले जाना है, ऑटोमेटिक टीओ बनाना है, नहीं बनाना है, सोर्स बिन क्या डिटरमाइन होगी, डेस्टिनेशन, वो डब्ल्यूएम में था। इधर प्रोसेस टाइप से कंट्रोल होता है सर। प्रोसेस टाइप में एक दो नए फीचर दिए हैं। तो प्रोसेस टाइप के हिसाब से जो जो तीन टास्क बने हैं उसका वर्क ऑर्डर क्या होना चाहिए, और वर्क ऑर्डर टास्क जो होता है ये इसीलिए कंबाइन करता है ताकि एक बंदे को जब असाइंड हो तो वो तीनों एक्टिविटी सही से कर पाए, ये जो तीनों टास्क है। और टास्क बनाते समय जब वर्कआउट, ये बिन सॉर्टिंग जो आप बोल रहे हो ना, जो चाहिए इधर से आएगा तो क्या होगा, इधर से जाएगा क्या होगा, तो अगर सपोज करो मेरा यहाँ आ रहा है ना, तो मुझे शॉर्टिंग कराते समय अगर मैंने मटेरियल लेवल पे शॉर्टिंग किया है रिजिड, तो मटेरियल लेवल पे जैसे होगा वैसे होगा। मटेरियल एंड बिन कॉम्बिनेशन किया है तो मटेरियल बिन कॉम्बिनेशन होगा, समझ रहे हो। और अगर बिन लेवल किया है तो खाली बिन लेवल पे चलेगा, तो उसको बिन शॉर्टिंग बोलते हैं। तो अगर ये तीनों कॉम्बिनेशन कर रहे हैं ना, तो करते समय तीनों स्ट्रक्चर देखना चाहिए कि भैया क्या फर्क होने वाला है, और उसको समझा देना चाहिए। आप जितने ये बनवाओगे बढ़वाओगे उतने आपको दिक्कत होगी, ठीक है। हाँ, आप, आपका क्वेश्चन क्या था चेतन जी, अब आप पूछ सकते हैं। एनी how,
अ, नहीं सर जी, मेरा यही क्वेश्चन था कि ये सॉर्टिंग किस तरीके से होती है, क्योंकि अभी जो
एनी how बिल्कुल, एनी हाउ हम बिन बिन सॉर्टिंग में इसको डिस्कस करने वाले हैं, बट सॉर्टिंग होती कैसे है, जो बिन सॉर्टिंग है ना, अभी जो ये बनाया है ना, अभी देखिए बिन तो सॉर्ट हमने बहुत आसान अच्छे से कर दिया यहाँ पे, है ना।
हम्म, हम्म,
आप सपोज कीजिए वो मटेरियल यहाँ भी है, है ना, यहाँ है मटेरियल, यहाँ पे दूसरा मटेरियल है और यहाँ तीसरा मटेरियल है, है ना। तो जब सेट, जब शॉर्टिंग होगी तो मटेरियल बिन आया, बिन के बाद तो अगले बिन पे तो तभी बढ़ेगा ना जब ये तीनों वायलेट हो जाएंगे, तीनों में नहीं मिलेगा, राइट।
हुँ, हुँ।
तो हमने बिन को तो शॉर्ट प्रॉपर यही, अब मान लीजिए मैं ऐसे बना देता कि ये ऐसे होता तो अब क्या होता, रूल तो तुम्हें सही बताता कि ऐसे जाओ ऐसे जाओ, बट उसके स्टेप बढ़ जाते बेचारे के, वो यहाँ भी जाता, यहाँ भी जाता, यहाँ भी जाता, यहाँ भी जाता, है ना।
करेक्ट।
तो नंबर ऑफ स्टेप उसके बच जाते। उसी के लिए एसएपी ने क्या किया है ना, अभी देखो हम क्या करेंगे, एक साइकिल चलाएंगे, मैंने अभी वो खुद नहीं चलाई है। इसमें जो आप देख रहे हो ना, बिन आइल्स दिख रही है, स्टैक दिख रहा है, लेवल दिख रहा है, बिन सेक्शनिंग दिख रही है, बिन का एंगल दिख रहा है। तो पाइथागोरस, ये कोऑर्डिनेट भी दिख रहे हैं, ये बिन के कोऑर्डिनेट है। तो पाइथागोरस जो प्रमेय हमने दसवीं क्लास में पढ़ी थी ना, डिस्प्लेस, डिस्प्लेसमेंट की, वो यहाँ से कैलकुलेट की जा सकती है। आप लोगों ने कभी काम किया है पाथ फाइंडर पे और उस पे डिस्टेंस फार्मूला पे ईसीसी के अंदर?
नहीं सर।
नहीं।
हाँ चले कोई नहीं, वो, वो क्या है, बड़ा वेयर हाउस होता है ना, और हाँ वो पता है क्या होता है, वो कहाँ काम आता है उसका।
नहीं।
अगर आप सपोज कीजिए यूरोप या यूएसए में किसी ऐसे प्रोजेक्ट पे चले गए हैं जिसका वेयर हाउस बहुत बड़ा है और वहाँ पे लेबर जो है वो बहुत महंगी है, बीस डॉलर पर, मुझे याद है मैं जब गया था वहाँ तो जो लो एरिया था वहाँ भी सत्रह डॉलर पर आवर एक लेबर की तनख्वाह थी मिशिगन में, अभी आप जानते होंगे, है ना। तो अब वो क्या है, उसका बंदा घूमता फिरता रहेगा तो उसके तो पैसे ज़्यादा खर्च होंगे, लेबर में ही ज़्यादा पैसा। इंडिया में ये सब इसलिए नहीं करता कोई क्योंकि इंडिया में लेबर बहुत सस्ती है, वो कहीं भी घूमता फिरता रहे, उसको एक ऑर्डर दे दिया कि भैया मुझे तू दस लाइनें पिक करके देगा इतनी क्वांटिटी, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है तू क्या कर रहा है, क्योंकि दस हजार का यूजर है, राइट। वहां पे लाखों तो उसकी तनख्वाह हो जाती है, चार पांच लाख रुपए एक वेयर हाउस पिकर की, वहाँ तनख्वाह में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, है ना। तो उस जगह पे ये जो पाथ फाइंडर है, मैंने किया है एक जगह काम, उसमें मैं आपको बताऊंगा वो कैसे काम किया था। वो ओरिजिन से डिटरमाइन करता है, जैसे एक्स वाई होता है ना, मान लीजिए एक्स है और ये वाई है और ये एक्स है, तो मेरी एक कहीं ना कहीं तो मैं खड़ा हूँगा, वो ओरिजिन हो जाएगा, वहां से बिन का अगर कोऑर्डिनेट दे रखा है तो इसको ओरिजिन मान के ये X two minus X one वाला डिस्टेंस फार्मूला से ये डिस्टेंस आ जाएगा, इससे ये डिस्टेंस आ जाएगा, इसका लिमिटेड ये पाइथागोरस प्रमेय से ये लीस्ट डिस्टेंस आ जाएगी। तो अगर बंदा यहाँ गया तो ऐसे घूम के ना जाए, वो ऐसे जाए तो उसको यही पाथ बताएगा, समझ रहे हैं। तो ये सब डब्ल्यू एम में नहीं था, हमने एक प्रोजेक्ट किया था उसमें एक प्रोग्राम बनवाया था पाथ फाइंडर का, तो उसमें ये सब की जरूरत थी और I was suggesting कि ये सब EWM में है, बट क्योंकि उनको EWM लगाना नहीं था तो उन्होंने ये किया ना, तो हमने भी इसी तरीके से किया, उसके कोऑर्डिनेट मैप किए, कोऑर्डिनेट से आपको पता है डिस्टेंस फॉर्मूले से निकल जाएगा, है ना, और डिस्टेंस निकल जाएगा, सिस्टम जो मिनिमम डिस्टेंस है वो प्रपोज कर देगा, है ना। तो आते हैं यहाँ पे, मैं अपना स्टोरेज टाइप लिया मैंने एक, ठीक है, अब देखिए सब कुछ खत्म हो गया। मैं सेव करूंगा ना, मैंने कुछ और नहीं डाला है, जबकि वहां पे सेक्शन भी डालना पड़ता है। एंटर करूंगा, सेव करूंगा, मेरी बिन बन जाएगी। नोट सॉरी, डिस्प्ले वाला बटन खोला था क्या, एक सेकंड। तो ये मैंने टी कोड यहाँ डाल दिया ताकि आप डेली डेली प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा ताकि आपको ध्यान रहेगा। तो ये है, ठीक है, यहाँ पे मैंने अपना एक बिन डाल दिया, वही वाला जो हम बना रहे थे, ठीक है। यहाँ स्टोरेज टाइप डाला, स्टोरेज टाइप हम बनाना सीखेंगे, सेम मास्टर डेटा में है जैसे डब्ल्यू एम में बनाते थे, पर फिर भी मैं आपको सिखा दूंगा। अभी मैं स्टेजिंग एरिया में ही बना रहा हूँ। तो सेव करेंगे, आपका बिन बन जाएगा, स्टोरेज बिन क्रिएट हो गया। अब ये ट्रांजैक्शन लेवल पे देखिए जो डिफरेंस था आपको पता चल गया, होता क्या है पता चल गया। अब टेबल लेवल पे क्या डिफरेंस है वो देखिए। तो जब आप टेबल खोलेंगे एस सी सिक्सटीन एन, तो मैंने क्या बोला, ई डब्ल्यू एम की स्टार्टिंग कैसे होती है, एस सी सप्लाई चेन से, है ना। तो यहाँ पे एस, ये जो आप डालेंगे S C W M L A G P, enter मारेंगे तो कुछ टेबलें आपको मिलेंगी ऐसी, ठीक है। कुछ टेबलें बदली हैं एस ए पी ने, बट कुछ तो आप चला के ये देख सकते हैं। मेजर तो मैं बता ही दूंगा आपको क्या क्या यूज होती है, है ना। तो देखिए एल ए जी पी डाला, खाली एल ए जी पी ऐड किया जो इसी से, इस, उसमें था ई सी सी में, बाकी सब सेम है। एग्जीक्यूट करेंगे, आपको कितने वेयर हाउस है, कितने बिन है, वो सारी मिल जाएंगी। तो टेबल लेवल पे, ट्रांजैक्शन लेवल पे वो डिफरेंस था, टेबल लेवल पे ये डिफरेंस है। अब मैं पाथ लेवल दिखाऊंगा एक बार, ये आ जाए, लग रहा है बिने बहुत ज़्यादा बन गई है। ये देखिए, दिख रही है आपको? मैं अपना वेयर हाउस डाल देता हूँ ना, अभी जो बनाया है। जीरो
Om, sorry I have a question. हम लोग अभी सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं, हमने कॉन्फ़िगरेशन ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है?
हाँ। नहीं नहीं, अभी हमने, अभी हम आज ट्रांजैक्शन बता रहे हैं, प्रोसेस कॉन्फ़िगरेशन हम कल करने, जैसे हमने बताया ना, पहले प्रोसेस डिस्कस करेंगे फिर कॉन्फ़िगरेशन पे जाएंगे, है ना, कंफ्यूजन हो जाए अभी।
अच्छा ठीक है, ठीक ठीक है, because मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ because हाँ,
हाँ, अभी क्या है ना, मैं आपको बता रहा हूँ, प्रोसेस चला लीजिए सारे।
क्योंकि मैं, मेरा आइडिया ये था कि हम एक ड्राइंग लेते हैं, उस ड्राइंग ड्राइंग को मैप करते हैं सिस्टम में, लाइक वेयर हाउस का जो स्ट्रक्चर।
वेरी गुड। तो हाँ, तो अभी आप लोगों के लिए आज का टास्क रहेगा कि आप लोग ना जो ऑर्ग स्ट्रक्चर हमने डिस्कस किया था ना पीछे, आप सभी लोग बना लीजिए। फिर हम क्या करेंगे ना, मैं आपको कराऊंगा, आप पैरेलली सब लोग एक साथ मल्टीपल लॉगिन कर सकते हैं हमारे सिस्टम में, है ना। तो साथ के साथ करेंगे ताकि किसी को प्रॉब्लम आ रही है ना तो सॉल्व भी हो जाए, ठीक है। तो मैंने जैसे एक वेयर हाउस बनाया, आप भी एक वेयर हाउस पैरेलली बनाएंगे, एक चेतन जी बनाएंगे, तरुण जी, सब लोग पांच वेयर हाउस बनाएंगे एक साथ, ठीक है।
फिर बनाते समय ऑर्ग स्ट्रक्चर, तो सबको अपना अपना एक ऑर्ग स्ट्रक्चर बनाना है, ठीक है। आप बना के आएंगे फिर हम कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट कर देंगे। अगर कुछ अलग वे है तो आप लोग मुझे सजेस्ट कर सकते हैं, बट व्हाट आई फील कि करना क्या है, कैसे करना, उसके लिए वो चीज़ क्या है वो समझना बहुत ज़रूरी है, है ना।
नहीं, नहीं, ठीक है। बट वो जो ऑर्ग स्ट्रक्चर भी बनाएँगे उसका कोई डॉक्यूमेंट है या बिकॉज़ हम लोग मैं तो नया हूँ इसमें।
है डॉक्यूमेंट है, वी हाँ we have documents Kamran ji, है ना।
हाँ, तो वो शेयर कर दें ताकि उससे स्टार्ट करें और लाइक बेसिक ऑर्ग स्ट्रक्चर बनाना तो आसान है, बट वो प्लांट और स्टोरेज लोकेशन बनाने के बाद स्टोरेज स्टोर लोकेशन में वेयरहाउस ऐड करेंगे और फिर वेयरहाउस के जो सेक्शन बिन और वो सब है, वो बना दे वो बना देंगे।
हाँ ठीक है।
सो
हाँ नहीं इधर थोड़ा सा थोड़ा सा अलग है इधर कामरान जी, EWM में ना पांच छह सेटिंग अलग है, है ना।
हुँ।
जैसे सप्लाई चेन सब,
करेक्ट सो वो कब वो आप दिखाओगे या वो हम लोग करके आएँगे, कैसे होगा?
नहीं नहीं हम मैं दिखाऊंगा आपको, करके दिखाऊंगा एक, है ना।
अच्छा ठीक है, ठीक है। आप एक बना दोगे, हम उसको उसी का रेप्लिका अपने-अपने हिसाब से बनाएँगे।
तो मैं बिल्कुल बिल्कुल आपको बना के एक वीडियो क्लास दे दूंगा, डॉक्यूमेंट दे दूंगा, you will follow the video and document और आप ना खुद बना लोगे, और कुछ प्रॉब्लम आएगा तो I will help in that,
ठीक। Perfect, perfect.
ठीक है। तो ये देखिए मैंने वेयर हाउस में ये बिन बनाई है, ठीक है, जो अभी आपके सामने डाली थी, ठीक है। तो ये बिन में टेबल में बस इतना ही फर्क है। तो ट्रांजैक्शन में टी कोड में देखिए इसमें यही फर्क था जो मैंने अभी आपको दिखाया। एक बेस्ट चीज दी है एसएपी ने, अगर आपको मास बिन बनाना हो तो वहाँ एल एस एम डब्ल्यू था या आप कोई प्रोग्राम बना के देते थे यूजर को करना था, यहाँ पे मास बिन के लिए एसएपी ने ट्रांजैक्शन दे रखी है S C W M S B U P. S B U P क्या है? एस बी मतलब स्टोरेज बिन, यू पी मतलब अपलोड। तो अगर आपको किसी एरिया में हजारों बिनें बनानी है, ठीक है, तो उधर क्या था, एल एस एम डब्ल्यू बना के दे देते थे, लोग अपना बनाते थे, I T कर देता था। वेयर हाउस को अगर चाहिए तो फिर हम लोग उसका कस्टम बनाते थे क्योंकि ऑप्शन नहीं था। तो ये जो ट्रांजैक्शन है आपकी जो आ, मैं दिखा रहा था S B U P, S C मतलब वही supply chain W M, S B मतलब स्टोरेज बिन अपलोड। तो मास बिन अपलोड करने के लिए केवल तीन स्टेप है, ट्रांजैक्शन चलाइए, अपना फाइल बनाइए, फाइल अपलोड करिए, क्रिएट करिए, बिन बन जाएगा। तो मैं अभी एक फाइल ले लेता हूँ जो बनी हुई है मेरे पास में, स्टोरेज बिन अपलोड करके एक वन है, उसमें मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ। हमने जो बिनें अभी ली थी, मैं इसको ए जीरो वन वैसे ही बनाता हूँ जैसे मैंने आपको वो स्टैक और वो सब समझाया। जीरो टू ये फाइल प्रिपेयर कर ली, ठीक है, सेव की।
ठीक है। और सेव करने के बाद फाइल बनाने के बाद देखिए मैंने,
इसमें ए बी सी के हेडिंग क्या है ओम, अ, ओम सॉरी ए हेड बी समझ में आ रहा है।
हाँ हाँ सॉरी, हाँ हाँ इधर, हाँ हाँ इधर से ही समझा देता हूँ मैं। देखिए ये जो है ना, दिख रहा है आपको, ये ये सब यही हेडिंग है। पहला वेयर हाउस है, स्टोरेज बिन, स्टोरेज टाइप, तो मैंने वैसे ही बनाया है, ठीक है।
ठीक है।
पहला, पहला वेयर हाउस हो गया, दूसरा स्टोरेज बिन हो गया, तीसरा स्टोरेज टाइप, ठीक है। मैं ये लिख भी सकता हूँ, मैं काम करता हूँ लिख भी देता हूँ, या इधर से समझ में आ रहा है इसलिए मैंने वो छोड़ दिया है ना।
ओके।
आप लोग करेंगे तो लिख लीजिएगा, है ना। तो इसमें देखिए इतनी चीजें आप कर सकते हैं एक साथ ही, दिख रहा है आपको।
हम्म।
तो अब इधर से क्या करना है, फाइल सेलेक्ट करनी है। ये EWM में ही है, WM में नहीं है, है ना। डबल क्लिक करेंगे तो फाइल आ जाएगी यहाँ पे। तो अभी आप लोगों को जब ऑर्ग स्ट्रक्चर बनाएंगे ना तो थोड़ा सा बिन का नोमेनक्लेचर सोच के रखिएगा और अपने लिए एक एक हजार दो सौ कम से कम सौ बिन बना के रखिएगा, है ना, एरिया वाइज। अपलोड करेंगे, अलाउ करेंगे, तो अब आपको वो नीचे दिखेगा कि कहाँ पे क्या जाके फिट बैठने वाला है, ठीक है। ये हो रहा है, लोड हो रही है फाइल, ठीक है, दिख रही है आपको। अब क्रिएट करेंगे तो ये सारी बिनें जो हम बना रहे हैं ये बन जाएगी, ठीक है। तो ये एक नया फीचर है EWM के अंदर मास बिन क्रिएट करने का। एक फीचर है मास बिन प्रिंट का भी, है ना, will cover in some other classes कि अगर मास में बिन प्रिंट करनी है, बारकोड में क्या प्रिंट करना है, बिन में क्या प्रिंट करना है, तो उसके लिए भी SAP ने स्टैंडर्ड ही दे दिया है, ठीक है। तो ये देखिए ये बिन बन गई है पांचों। अब जैसे ही आप उस टेबल में जो खुली थी उस टेबल में जाएंगे, सॉरी बंद कर दी है शायद, मैं दोबारा खोल देता हूँ, slash N S C W M slash sorry S C sixteen one, अपना वेयर हाउस लिया, एग्जीक्यूट किया, तो जो नई बिन बनाई है वो भी आ जाएंगी।
तो सतीश जी हेलो,
हाँ जी, हाँ जी।
तो ऐसे मास बिन बना लीजिएगा आप, है ना, एक्सेल अपलोड करके।
हाँ, हाँ, सही है, सही सही है।
देख रहे हैं आप, ये बिन बन गई है, है ना।
हाँ।
तो इट विल सेव ऑन राइसअप की, पहले उधर राइसअप पे बनाते थे, यूजर को देनी होती थी, तो L S M W I T वाले देते नहीं है यूजर को वेयर हाउस के अंदर। तो फिर वो उधर क्या, क्या रहता था वेयर हाउस में कि आप या तो कस्टमाइजेशन कस्टम ट्रांजेक्शन बनानी पड़ती थी, ई डब्ल्यू एम में स्टैंडर्ड मिल जाता, ठीक है।
हाँ।
नेक्स्ट है अब पाथ कैसे जाते हैं, ठीक है। तो देखिए मैंने इतनी सारी टी कोड लगी है, हम धीरे धीरे टी कोड पे जाएंगे जैसे जैसे क्लास चलेगी, ठीक है। पाथ में आपको क्या करना है, अब जैसे इजी एक्सेस जो दिया है एसएपी ने, ठीक है, उस पाथ में मैं आपको एक सबसे अच्छी ट्रांजैक्शन दिखाने वाला हूं। जैसे आप ये लॉजिस्टिक का पार्ट है, आप लॉजिस्टिक में जाएंगे, लॉजिस्टिक में आपको वेयर हाउसिंग जो आती है वो इधर देखिए, स्पेशल देखिए, एक लॉजिस्टिक एग्जीक्यूशन जो डब्ल्यूएम के लिए है और जो SCEWM जो है वो EWM के लिए है। यहाँ पे जाएंगे, EWM में जाएंगे तो बहुत अच्छा एक रिपोर्टिंग का टूल एसएपी ने दिया है। पहले क्या होता था, आपको याद होगा, आप लोग वी एल जीरो सिक्स चलाते थे आउटबाउंड के मॉनिटर के लिए, ठीक है। एक वी एल जीरो सिक्स आई चलाते थे इनबाउंड के लिए, वी एल जीरो सिक्स ओ चलाते थे आउटबाउंड के लिए। तो वहां डिलीवरी के अलग-अलग ट्रांजेक्शन्स थी, है ना, बहुत सारी। एसएपी ने क्या किया है, मॉनिटरिंग के लिए बहुत अच्छी एक ट्रांजेक्शन बनाई है, पाथ से भी दिखाऊंगा, उसको भी दिखाऊंगा यहाँ पे। वो क्या करती है, आपको पूरे पूरे वेयर हाउस की सारी रिपोर्ट दिखाती है। तो वही S C W M slash monitor दिया है नाम उसको एसएपी ने। आपको जो भी देखना हो, डिलीवरी देखनी हो, टास्क देखना हो, फिजिकल इन्वेंट्री देखनी हो, बिन देखनी हो, मास्टर डेटा हो, आप यहाँ स्टॉक देखना हो, एक ही रिपोर्ट बनाई है, slash N S C W M mon monitor करके। जब आप एंटर करेंगे तो आपको यहाँ पे वेयर हाउस डालना होगा और मॉनिटर में एसएपी डालना होगा कि एसएपी का कॉकपिट आप देखने जा रहे हैं, ठीक है, स्टैंडर्ड मॉनिटर। इतना ही करना है, ये स्टैंडर्ड ट्रांजैक्शन है। एग्जीक्यूट करेंगे, आपको देखिए सारी रिपोर्टें मिल गई। और जो रिपोर्टें दी हैं एसएपी ने उसको दो वे में दिया है। पहले क्या होता था, आप रिपोर्ट के अंदर जाके देखते थे उसको, और उसके अंदर जाना होता तो और अंदर जाके देखते थे। अब एसएपी ने उसको कैसे दिया है EWM के अंदर, तो ये थ्री वे में दिया है। एक टेबुलर दिया है, इधर दो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दिया है, ये हेडर के लिए साथ के साथ, ये लाइन आइटम के लिए, ये हेडर में ऊपर में मल्टीपल डिलीवरी आएंगी, नीचे मल्टीपल डिलीवरी है तो उन मल्टीपल डिलीवरी के नीचे क्या आइटम है वो आएंगे, और इधर ओवरऑल आप क्या रिपोर्ट देखना चाहते हैं। तो एक एसएपी ने एक ये नया EWM में ऐसा वे दिया है। तो मैं अभी जैसे आप इनबाउंड पे जाएंगे ये देखिए सारी रिपोर्टें आपको यहाँ मिल जाएंगी मॉनिटर में ही, और अलग-अलग ट्रांजैक्शन भी बना रखी हैं अगर किसी को ट्रांजैक्शन वाइज जाना हो तो। मैं अभी मॉनिटर दिखा देता हूँ। मॉनिटर में जाएंगे, अभी आपको आउटबाउंड देखना है, इनबाउंड देखना है, जो भी देखना है। मैं अभी ये स्टॉक पे चलते हैं, है ना, मैं एक स्टॉक का दिखा देता हूँ। स्टॉक पे गए, अभी देखिए इतने तरीके के आप स्टॉक देख सकते हैं। और इसमें जो वहां पे कॉन्सेप्ट था फिजिकल और अवेलेबल, वहां एक टेबल थी एल्कुआ डब्ल्यू एम के अंदर। इधर रिपोर्टिंग और स्टॉक एक ही रिपोर्ट में अवेलेबल और टोटल दोनों दिखाता था एल एक्स जीरो टू के अंदर। यहाँ मॉनिटरिंग के लिए अगर खाली आपको अवेलेबल स्टॉक देखना है, आप अवेलेबल जाके फिजिकल स्टॉक पे डबल जब क्लिक करेंगे तो आप प्रोडक्ट डालिए, उसका स्टॉक कैटेगरी डालिए, हैंडलिंग यूनिट मैनेज है वो डालिए, बैच पता है वो डालिए, कुछ भी नहीं पता है आप एग्जीक्यूट कर दीजिए। ठीक है, तो जितना भी स्टॉक है आपका वेयर हाउस के अंदर वो आपको दिख जाएगा फिजिकल इससे, अवेलेबल स्टॉक से। तो यहाँ जो स्टॉक दिखेगा आप उसको मूव कर सकते हैं, क्योंकि it's available for picking, movement, transfer. तो जैसे आपको दिख रहा है ना, ये ये एक स्टोरेज टाइप है, ये एक बिन है, ये प्रोडक्ट है, ये उसका नीचे आगे उसका डिस्क्रिप्शन है, क्वांटिटी है, तो ये जो ये बहुत इंपॉर्टेंट फील्ड है ऑनर और डिस्पोजल, ये सप्लाई चेन यूनिट से आता है। वेयर हाउस स्ट्रक्चर जब हम ऑर्गेनाइजेशन कॉन्फ़िगर करेंगे तो उसमें दिखाऊंगा मैं ये कहाँ से वेयर हाउस में ऑटोमेटिक लेता है, ये किस दिन टाइम हुआ, क्या हुआ, किस डिलीवरी के थ्रू आया, इनबाउंड डिलीवरी के थ्रू, और इनबाउंड डिलीवरी का कैटेगरी क्या था, आइटम क्या था। दूसरा, अगर आपको इसका डिटेल हेडर लेवल पे देखना हो तो आप जाएंगे यहाँ पे, ये वाला जो सिलेक्शन था ये फॉर्म व्यू में दिखा देगा, तो आपको डिटेल पता चलेगी कि किस बिन में है वो, किस स्टोरेज टाइप में है। अगर वो पीएसए है तो उसको अलग से पीएसए के लिए दिया हुआ है। ट्रांसपोर्ट यूनिट रिसोर्स अगर है तो उसकी डिटेल भी यहाँ आ जाती है। हैंडलिंग यूनिट है तो हैंडलिंग यूनिट आ जाएगा। प्रोडक्ट कितना है, क्वांटिटी कितनी है, ये इतनी सारी डिटेल आपको हेडर लेवल पे मिल जाएगी। इंस्पेक्शन क्या हो रहा है, वेट, लेंथ, इन्वेंट्री अगर एक्टिव है तो वो सब आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो इन सब में आप एक एक बार जितना आप इन रिपोर्टों में जाएंगे, ठीक है, उतना आपको समझ में ज़्यादा आएगा कि किस रिपोर्ट को कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। तो थोड़ा टाइम स्पेंड करके और इन सभी कॉलमों को जाके देखिएगा, रिपोर्ट थोड़ा चलाइएगा थोड़ा, ताकि थोड़ा कॉन्फिडेंट आए कि हाँ ये कैसे चलती है। अभी तो आप ऐसे ही चलाएंगे जैसे डायरेक्ट आ रहा है। हम अभी क्या करेंगे, आपको मैं कुछ डॉक्यूमेंट्स दूंगा जिसको आप रेफर करके चलाएंगे तो इतनी मेहनत आपको नहीं करनी पड़ेगी। ऑलरेडी डॉक्यूमेंट बना हुआ है, बस उसमें थोड़ा सा क्या है, वो मैंने बहुत पहले बनाया था, एक आध साल पहले जब मैं सीख रहा था EWM को, तो उसमें थोड़ा डिटेल लेवल पे नहीं डाला है, स्क्रीनशॉट लिए हैं केवल, है ना।
आपने जो सतीश जी वेयर हाउस बनाया उसका क्या नंबर है? I think आपने बहुत सारी इनबाउंड डिलीवरी बनाई है उसमें।
ई ई हाँ जी E E W H one
E W H रुकिए उसी को खोल लेते हैं।
वो यूजर है ना उधर उधर से आप खोल सकते।
हाँ ठीक है। दूसरा, इस रिपोर्टों का एक बेनिफिट है, ये जो एसएपी ने रिपोर्ट बनाई है केवल रिपोर्ट नहीं है, इट्स मोर देन रिपोर्ट। तो अगर आपको कुछ एग्जीक्यूट भी करना है ना, अगर मास सेलेक्ट करना है तो मास सेलेक्ट कर लीजिए और एक मूव करना है एक करिए। और ये जो आइटम दिख रहा है आपको सेटिंग, सेटिंग के बगल में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जब इसके पास जाएंगे तो अब आपको करना क्या है उसमें वो देख सकते हैं, ठीक है। दूसरा, इस, यहीं से आप ट्रांजैक्शन भी चला सकते हैं, वेयर हाउस टास्क भी बना सकते हैं, बिन टू बिन भी कर सकते हैं। मास में एसएपी ने रिपोर्ट देख के आप डायरेक्ट इन्हीं ट्रांजैक्शनों से जो मॉनिटर में है, ये बैकग्राउंड में वो सारी बापियां, सारे फंक्शन मॉड्यूल करके सारा का सारा काम बैकग्राउंड में प्रोसेस कर देती है। चलिए EWM में मैं एक काम करता हूँ, बाहर आता हूँ। सी, हाँ, तो इस वो ट्रांजैक्शन से दिखा रहा था, यहाँ पाथ से आप जब जाएंगे तो मॉनिटर में ये SCWM देखिए, वही मॉनि-, मॉनिटर आ रहा है। तो जब आप मॉनिटर करने जाएंगे तो आपसे वो वेयर हाउस और उसकी डिटेल अभी मैंने डाल दी है, एक जगह खोला तो बार बार ये हाँ हाँ
हाँ ओम जी ओम जी इधर है ना that left में एक यूजर फॉर्म है उसको क्लिक करना।
हाँ हाँ अच्छा एक सेकंड रुक जाइए, मैं स्लैश एन, हाँ एक वेयर हाउस में आरएफ डिवाइस का आप पूछ रहे थे ना, उसकी ट्रांजैक्शन एसएपी ने दी है, मैंने यहाँ पे सेव की है, ये दिख रहा है ना यूजर मेंटेनेंस। यहाँ पे थोड़ा आसान ट्रांजैक्शन दिया, वहां जैसे L R F M D था और L M zero zero transaction थी, जहां से आप देखते थे कि कौन सा बंदा किस वेयर हाउस में है। यहाँ पे SCWM user एक ट्रांजैक्शन है, ठीक है, जहां से आप जाके देख सकते हैं कि कौन सा बंदा किस वेयर हाउस में मेंटेन है। तो जैसे आप देखेंगे ये जो आईडी है हमारी वाली, वो हमने यहाँ पे 1710 वेयर हाउस में और ये रिसोर्स है उसका असाइन कर रखी है, ठीक है। तो इस यूजर को जब हम आरएफ वाली ट्रांजैक्शन करेंगे तो ये जो यूजर की सेटिंग है आरएफ डिवाइस वाइज वो ये है, ठीक है, SCWM underscore user. हाँ सतीश जी बोलिए, कुछ कह रहे थे आप।
हाँ जी, उसमें है ना,
की क्या? हम्म
लेफ्ट में एक यूजर फॉर्म है ना, down down ware house management नीचे नहीं, थोड़ा ऊपर ऊपर, थोड़ा ऊपर फॉर्म, हाँ उसको क्लिक कर बस।
ये अच्छा ये
User user there there is a user form, हाँ वो, वो क्लिक करो, हाँ उसमें वेयर हाउस नंबर चेंज कर दीजिए।
मैंने यूजर प्रोफाइल में डाल दूंगा ना, आई थिंक एसएपी ने ये हटाया नहीं होगा, बट लेट्स चेक ये हटाया है क्या।
हाँ
एस यू थ्री आपका यूजर पैरामीटर रहता है, ठीक है, and you can maintain your warehouse here automatic, ठीक है। तो जो डब्ल्यू एम में एल जी एन पैरामीटर था ना, डब्ल्यू एम के अंदर, let me check what the parameter in E W M, but जब आप एल जी एन डाल देते हैं ना, एल जी एन जो भी ऑटोमेटिक चाहिए आप ये पैरामीटर में जाके वो पैरामीटर एसएपी में ढूंढ के जब आप यहाँ डालेंगे, तो जैसे मैं वेयर हाउस हमारा क्या था, अभी मैंने एक ओ एम वन बनाया ना, ये काम करता हूँ, देखिए ये वेयर हाउस का पैरामीटर आ गया है, मैं स्टैंडर्ड ही ले लेता हूँ, zero zero one one seven one zero. I think E W M में पैरामीटर चेंज किया होगा, मैं आपको चेक करके बता दूंगा। तो ये ऑटोमेटिक वहां से उठा लेता है। सेव कर रहा हूँ, हमारा ई डब्ल्यू एच वन है ना, sorry E W H one. Let's see if taking it's automatically.
हाँ इधर चेंज करना।
हम्म, तो ये काम नहीं कर रहा, मैं इसका पैरामीटर ढूंढ के बताऊंगा, क्योंकि ये जो पैरामीटर बताया ना ये ईसीसी में बहुत अच्छा काम करता था, यहाँ भी करना चाहिए, क्योंकि एसएपी ने पैरामीटर लेवल पे कुछ चेंज किया नहीं है। मैं आपको डब्ल्यूएम का थोड़ा बता देता हूँ इसमें कि जब आप पैरामीटर में जाएंगे और अपना वेयर हाउस, जैसे मैं अभी यहाँ पैरामीटर में जी एन, ये मैं डब्ल्यूएम का वेयर हाउस ले लेता हूँ स्टैंडर्ड वाला जीरो जीरो वन। तो अगर मैंने यहाँ पे ये L G N parameter maintain कर दिया है तो system will automatically fetch in all standard report of W M zero zero one. देखिए अपने आप आ रहा है, ठीक है। एल एक्स जीरो टू खोलिए, एल टी ट्वेंटी थ्री खोलिए, जो वेयर हाउस की रिपोर्टें थी। तो यूजर पैरामीटर एक बार आपने मेंटेन कर दिया तो बार बार डालने की जरूरत नहीं है। और जैसे वेयर हाउस डाल रहे हैं वैसे प्लांट भी डाला जा सकता है, स्टोरेज टाइप भी डाला जा सकता है, बिन भी डाला जा सकता है, पैकिंग मटेरियल डाला जा सकता है, जो जो चीजें ऑर्ग लेवल की है ना उसका पैरामीटर दिया है ताकि आपको ज्यादा एंट्री ना करनी पड़े, ठीक है।
I think काफ़ी टाइम हो गया। इफ कोई आप लोग पूछना चाहते हैं, मैं थोड़ा थक गया। Will connect for other, will share the org structure document to all of you, और साथ में फिर नेक्स्ट में warehouse storage type, section, bin, EWM और ईआरपी का integration, distribution model, supply chain, ये कॉन्फ़िगर करेंगे हम सब लोग, है ना। हेलो,
ठीक है।
हाँ सही जी सही।
हाँ, ठीक है।
ठीक है सर।
सही है।
हाँ, तो इधर कुछ।
सर मेरे डाउट।